हालो फ्रेंड्स अभी हम लोग कानपुर से 60 किलमेटर दूर अपने एक फ्रेंड के पास जा रहे हैं जिसके हम मुंफली काफी होता है तो अभी जाके हम लोग देखेंगे कि मुंफली का प्लांट कैसा होता है क्योंकि मैंने आज तक मुंफली का प्लांट नहीं देखा मुंफली तो हम लोग बहुत खाते हैं लेकिन मुंफली का प्लांट अभी तक नहीं देखे तो चलिए देखते हैं कि कैसा होता है प्लांट कहां उखता है जमीन में उखता है कि उपर उखता है तो फिर चलिए चलते हैं अभी हम लोग आ गए हैं ये गाउं टाइप का एरिया है तो यहाँ पे ट्यूबेल चल रहा है मुंफली किसी चाई हो रही है तो चल के देखते हैं कि मुंफली का खेट कैसा है कितना सीतल पानी है ये खेटों में जा रहा है और आगे ट्यूबेल है ट्यूबेल से ही पानी आ रहा है तो आप देख सकते हैं और मैं अभी आपको मुंफली के खेट मिले जाने वाला हूँ क्योंकि कक्ची मुंफली बहुत ही टेस्टी लगती है आप लोग पक्की मॉंफली खाये हैं लेकिन कक्ची मॉंफली अभी तक नहीं खाये और अगर कभी खाने का मौका मिला तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, वो टेस्टी होता है, तो चलिए, अब मैं आपको, ये देखिए भाई साब, एक हैं, मैंने बोला तो ये साफ कर रहा है मुझफली, तो चलिए दिखाते हैं, ये देखिए, ये है मुझफली, जो जड़ों में लगती है, और ये है मुझफली का खेट, काफी दूर में फैला हुआ है, तो मुझफली के लिए जड़े पाने नहीं चाहिए होता है, और ये देखिए, एक यहीं का लड़का है, जो अभी ये सब ट्यूबेल पे नहा रहे थे, तो अभी मैंने बोला तो ये उखाड रहा है मुझफली का प्लांट और ये है मुझफली, देखने में बहुत खुबसूरत लगता है, और एक पेड में काफी मुझफली लगती है, दस से बीस मुझफली लगती है, देख सकते हैं, और ये भी कच्ची है, और कच्चा मुझफली बहुत ही टेस्टी लगता है, ये है मुझफली का पौधा, आप देख सकते हैं, ये कच्ची मुझफली इसमें आया हुआ है, और इसमें लगा हुआ है कच्ची मुझफली, बहुत ही खुबसूरत प्लांट होता है, ये पुरा भी है मुखाड के लेके आ रहा है, तो देखे, बहुत ही खुबसूरत प्ल मुंफली खाते हैं तो आपको पता नहीं चलता लेकिन यह है मुंफली का प्लांट अरे मुंफली की कुम देख सब्सक्रीजय को प्लांट हुआ है वस्तोटब झाल झाल